नमस्कार, एक बाद फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं परिच्छा वल्ले के से योटूब चैनल में दोस्तो हमने भालती राष्टी आंदोलन की जो सुरी सुरू की है उसका जो भाग दो है उसको आज हम यहां पर कम्प्लिट करेंगे आज हम भाग दो में देखने वाले हैं भालती राष्टी कॉंग्रेस के जितने भी important अधिवेशन हुए थे उनको हम इस वीडियो में कबर करेंगे इस वीडियो में हम के वाल उनी अधिवेशन को कम्प्लिट करेंगे जो आपकी लेखपाल की परिच्छा के लिए important हो सकते हैं भालती राष्टी आंदोलन का हमारा जो पहला वीडियो था उसमें हमने देखा था कॉंग्रेस की अस्थापना से जोड़े important फैक्टो को तता आज का हमार जो second वीडियो है इसमें हम देखने वाले हैं भालती राष्टी कॉंग्रेस के important अधिवेशन को दोस्तो आपका जो latest का सलेभ़ जारे किया गया था GS कहाने की समान एग्यान का उसमें यह जो topic है भालती राष्टी आंदोलन का mention है तो इसी series को हम पुरे detail में cover करने वाले हैं one by one करके क्योंकि भालती राष्टी आंदोलन से आपके exam में 4 से लेके 5 प्रस्न तुप पूछे ही पूछे जाएंगे तो पुरे detail में जितने भी important topic बन सकते हैं भालती राष्टी आंदोलन से जुड़े वे उनको हम one by one करके cover करेंगे इसकी जो separate playlist है मैंने आज बना दी है उस playlist में आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे भालती राष्टी आंदोलन के तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करता है उनका वर्ष और अस्थान दिया गया है और एक चरफ उन से जुड़े अध्यश्य दिया गया है और उन अध्यशनों से जुड़े जो important fact बन सकते उनको एक तरफ लिखा गया है तो पहला जो Congress का अध्यशन हुआ था वो हुआ था 1885 में कहां पर तो बंब़ई में हुआ था इसकी अध्यक्षिता की गए थी ब्योमेश चंदरबनलजी के दारा important है ब्योमेश चंदर बनलजी के दोरा जो है भातिराष्टी कॉंग्रेश के प्रतम अधिवेशन की अधिक्षिता की गई थी दता इसके प्रतम अधिवेशन की खास क्या बाते थी उनको यह देख लेते हैं तो इस अधिवेशन का जो आयजन था गोकुल दास तेजपाल महा बिद्याले में किया गया था कुल 72 प्रतनी अधियों ने इसमें हिस्सा लिया था तता इसके सचीव थे आपके AO हियूम तिये फैक्ट आपको याद रखना है भूलना नहीं है वहीं इसका जो सेकेंड अधिवेशन था हुआ था 1886 में कलकत्ता में आयजूत किया था इसकी अधिक्षिता की गई थी दादा भाई नरोजी की दोरा तदा इसकी खास बात क्या थी तो इस सेकेंड अधिवेशन में याने की 1886 में जो आपका कॉंग्रेस का सेकेंड अधिवेशन आयजूत किया गया था इसमें नेशनल कॉंफरेंस और भातिराष्टी कॉंग्रेस का विले हुआ था तो आप इसे ध्यान देजेगा नेशनल कॉन्फरेंस और भातिराष्टी कॉंग्रेस का जो विला हुआ तो हुआ था आपका सेकेंड अधिवेशन में जो कलकत्ता में आयोजित किया गया था इसके बाद आपका जो थार्ड अधिवेशन ता 1887 में गवा ता मदरास में इसकी अध्यक्षता के गये थी बदरुदिन तयव जी के दोरा तता ये प्रत्थम मुसलिम अध्यक्षत बने थे बदरुदिन तयव जी जिन्होंने भातिराष्टी कॉंग्रेस की अधिवेशन की अध्यक्षता की थी तो इंपोर्टेंट आप इसको स्टार मार कर लिजेगा प्रत्थम मुसलिव अध्यक्ष आप से जाम में पूछे आ सकते हैं जिन्होंने कॉंग्रेस के अध्यक्षता की थी तो आपको इनका नाम याद होना चाहिए बदरुदीन तयब जी इन्होंने 1887 क मदरास अध्यक्षता की थी इसके बाद इसका जो चौथा अध्यक्षता था हुआ था अलहाबाद में 1888 में इसकी अध्यक्षता की थी जोर्ज यूले के दोरा तता ये प्रतम अंग्रेज अध्यक्षते जिन्होंने कॉंग्रेस के अध्यक्षता की थी तो में कलकत्ता विश्विद्याले की पहली यानि की प्रतम मैलासना तक जिनका नाम तक कादमबनी गंगोली इन्होंने कॉंग्रेस अधिवेशन को संबोधित किया था ते फैक्ट भी आपको याद रखना है इसके बद अगला इंपोर्टेंट अधिवेशन है 1896 का कलकत्ता अध 1896 का इसमें पहली बार बंदे मातरम गया गया तो इसको आप स्टार माल कर लेजएगा आप से जामियाप्रस्ण पूछा या सकता है कि जो प्रतम बार बंदे मातरम था कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में गया था तो कॉंग्रेस का जो 1896 का कलकत्ता अधिवेशन होआ था उसमें प्रतम बार बंदे मातरम को गया गया था इसके बाद 1905 का कॉंग्रेस का अधिवेशन सुपर इंपोर्टेंट है यह कहां पाराजित किया गया था उत्तरपदेश के बनारस में इसका आयोजन किया गया था गोपाल कृष्ण गोकले ने इसकी दक्षिता की थी तता इस अंदोलन में बंगाल विवाजन के विरोध में जो स्वदेशी और वहिसकार अंदोलन की शुरुवात किया थी उसका समलतन भी इसमें किया गया था बनारस अधिवेशन में तो यह दो फैक्ट आपको याद रखने है इंपोर्टेंट है इसके बाद अगला इंपोर्ट सुराज प्राप्ति इस कलकत्ता अधिवेशन में घोसित किया गया था 1906 के जिसकी अधिक्षता दादा भाई नरोजी ने की थी तो इंपोर्टेंट है फिर आपका सुपर इंपोर्टेंट अधिवेशन होता है 1907 में कॉंग्रेस का इसको आप हाइलाइट कर लिजेगा एक इसको इस्टार मा कर लिजेगा क्यूंकि यह एक जाम्याप से डेफिनेटली पूछा जा सकता है तो जो सूरत अधिवेशन था 1907 का इंपोर्टेंट क्यों है क्यूंकि इसमें जो कॉंग्रेस है वो दो धड़ों में विभाजित हो जाती है इसमें दो दल उभर कराते हैं सा अब स्टार मार कर लिजेगा याद कर लिजेगा दोस्तो अभी तक मैंने दो क्लास ली है भाती राष्टी आंदोलन की तो पहली क्लास हमारी थी किसकी तो हमने कॉंग्रेस के अस्तापना को देखा था किस प्रकास से की जाती है उससे जूरी जितने भी important fact और point बन सकते तो हमने पहली क्लास में डिसकस कर लिया था तता आपका जो second class है भाती राष्टी कॉंग्रेस के प्रतम अधिवेशन का तो इन दोनों क्लास की जो PDF है आपको आज जैसे ये class अपलोड होगी इस class की अपलोड होने के बाद दोनों क्लास की जो PDF हे मर्ज करके आपको टेलग्राम चैनल पर प्रवाइट करा दी जाएगी तो ये दोनों PDF आप टेलग्राम चैनल से डाउनलोड कर लिजेगा इसके बाद 1915 का जो आपका कॉंग्रेस का अधिवेशन होता है काम पर होता है तो यह होता है बंबई में इसकी अधिक्षता की आती है सत्यंद्र प्रसंद्र सिन् आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट ए एक्जाम के लिए यह लखनों में आईजित किया जाता है एक चीज़ आप ध्यान दिजेगा जितने भी इंपॉर्टेंट के अधिवेशन उत्तर पदेश में आईजित किये गये हैं उनको तो आप रट लेजिएगा घूल के पीज लिए गा उनसे जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं उनको आप याद कर लिजेगा क्यूंकि लेखपाल की परिच्चा में मैक्सिमम चांस है कि आपके एक्जाम में उत्तर पदेश में जितने भी इंपॉर्टेंट अधिवेशन के आईजित किया ग इस अधिवेशन की अधिक्षिता की जाती है अंबिका चरण मजुमदार के दोरा इसकी खास बात क्या थी तो 1907 की सुरत अधिवेशन में जो कॉंग्रेस का विवाजन हो जाता है नरम दल और गरम दल के बीच में पुनह जो नरम दल थी वो गरम दल आपस में एक हो जाते ह थी 1916 के लखनो अधिवेशन में जो नरम दल और गरम दल थी मिलकर आपस में एक हो जाते हैं तता इसके बात एक सेकेंड बात इसमें है कि आपका जो मुस्लिम लिग था मुस्लिम लिग और कॉंग्रेस के मद्द एक समझावता होता है इसी लिग में यानि कि 1916 का जो आपक तिलक के द्वरा यानि कि बाल गंगा तिलक के द्वरा जो है इसी 1916 के अधिवेशन में ही स्वराज मेरा जन्मसिद अधिकार है का नारा दिया गया था तो इसी भिया प्या देखेगा इंपोर्टेंट है इसके बाद अगला इंपोर्टेंट अधिवेशन 1917 का कॉंग्रेस कॉंग्रेस का कलकता दिवेशन जिसकी अध्यक्षिता की गेती एनी बेसेंड के जारा तता एनी बेसेंड पहली मैला अध्यक्ष बनती है भालती राष्टी कॉंग्रेस की इंपोर्टेंट है आप इसे नो डाउन कर लिजेगा इसके बाद 1920 में होता है आपका नागपूर का स खास बात क्या थी तो 1920 के नागपूर अध्यवेशन में जो है असयोग आंदोलन के कारक्रम का अनुमोधन किया जाता है आपको पता होगा कि एक अगस्त 1920 को जो है आपका असयोग आंदोलन सुरू होता है तो असयोग आंदोलन के कारक्रम का जो अनुमोधन था इसी महात्मा गांदी के द्वारा की गई थी तो important है महात्मा गांदी ने Congress के सिर्फ एक ही अधिवेशन की अधिवेशन की अधिवेशन की जिसका नाम था बेलगाम अधिवेशन 1924 तो आप इसे धान से याद के लेज़ेगा important है इसके बाद अगला अधिवेशन आपके सामने है 1925 का कानपूर अधिवेशन तो यह अभी again उत्तरपदेश में आईजित किया आता है तो तीन important अधिवेशन अभी तक हमने देखे हैं जो उत्तरपदेश में आईजित किये गए हैं तो तीसरा आपका कौन सा है 1925 में कानपूर का अधिवेशन इसकी खास बात है कि सरोजनी ना से याद कि लिजेगा उसके बाद 1927 का जो मदरास अधिवेशन था इसकी अधिख्षता कि जाती है MA अंसारी के दारा तता साइमन कमीशन का इसमें बिरूद किया आता है 1927 के मदरास अधिवेशन में इसके बाद 1929 का लाहर अधिवेशन सुपर इंपोर्टेंट है इसकी अ इसमें अधिवेशन में काराची का सेसन होता है कॉंगरेस का इसकी अधिख्षता करते हैं سलदार बलबलबाय पतेल इसकी खास बात क्या rasa थी मौलिक अधिकार के प्रस्ताव को इसमें पारित किया आता है तता गांदी ई्रविन समझते को जो है इसमें अन्मोदित किया था तो ये मेन बाती थी 1931 के आपके Congress सेशन की जिसकी अध्यक्षता की गए थी वल्लबभाई यानि की सदार वल्लबभाई पटेल के दोरा इसके बाद 1936 के अप्रेल महिने में जो है लखनव में जो है आपका अगेन यानि की चौथा यह अधिवेशन है जिसकी अध्यक्षता हो था 1936 में नेरू ने समाजवाद को भारत की समस्चाओं को हल करने की कुंजी बताया था 1936 के लखनव अधिवेशन में ताब इससे ध्यान से याद के लेजेगा इसके बाद 1936 में दिसमबर में एक और अधिवेशन होता है फैसपूर में important है तता यह एक मात्र अधिवेशन होता है कॉंग्रेस का यह एक मात्र अधिवेशन था मतलब यह प्रतम अधिवेशन था जिसका आईजन जो है गाउं में किया जाता है तिस्वा प्यातिखी का प्रतम अधिवेशन जिसका आईजन गाउं में होता है फैसपूर अधिवेशन 1936 दिसमबर मेंने में इसकी अध रास्टी नियोजन समीति का गठन किया आ तक रास्टी नियोजन समीति का है जो गठन हो 1938 के हरीपूरा अदिवेशन में किया जिसकी अध्यक्षिता करते हैं सुभाश चंद्र बोस इसके बाद अगला इंपर्टेंड अदिवेशन आपके सामने है 1949 का त्रिपूरी अधिवेशन हम इसको त्रिपूरी संकट के नाम से भी जानते हैं तो इसे आप नोट डाउन कर लिजेगा इसकी अधिक्षता की जाती है सुभाष चंदर बोस के जारा तता बाद में कुछ जाके विवाद होयाता है मात्मा गांदी और सुभाष चंदर बोस के भी जिसके कारण सुभाष चंद बोस जो होते हैं उन्होंने कॉंग्रेस की अधिक्षता से त्याक पत्र दिया तो इसके बाद जो Congress के अध्यक्षते बना जाते हैं आपके डाक्टर राजंदर प्रसाति से आप ध्यान से याद कलेजेगा इम्पोर्टेंट है इसके बाद आज का लास्ट इम्पोर्टेंट आपका Congress का सेशन है 1946 का मेरट अधिवेशन इम्पोर्टेंट है इसकी अध्यक्षता कलते हैं आपके आचारे जेवी क्रिप लाने तता आजादी के समय जो आचारे जेवी क्रिप लाने थे वही Congress के अध्यक्षते तो important है, note down कर लिजेगा, अज आधी के समय कॉंग्रेस के अध्यक्षी कौन रहते हैं, तो जे भी कृप लाने ते से आप note down कर लिजेगा, important है, तो दोस्तों यहाँ पे हमने, जितने भी important, आप note down कर लिजेगा, जितने भी important, important, कॉंग्रेस के अधिवेशन बन सकते हैं, जो आपकी लेकपाल की परिच्छा के लिए important हो सकते हैं, उनको हमने यहाँ पे cover कर लिया है, आई होप यह वीडियो आपका पसंद आएगा, इसका तिसरा भागयानी की, बात्ती रश्टी कॉंग्रेस का important, जो अगला topic होगा, उसक तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.